Hey guys, welcome back to Zerosix Studypoint। और आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं आपके DRDO CEPTAM 2022 के सिलेबस के बारे में। आप सभी को पता होगा कि आपका जो नोटिफिकेशन है उसमें कोई भी सिलेबस नहीं है और एक्चुअल में DRDO आपका ऑफिशियल सिलेबस रिलीज भी नहीं करता है। DRDO सिर्फ आपकी पोस्ट की वैकेंसीज निकालता है और उसमें आपको क्लियरली बता देता है कि ये ये आपके सब्जेक्ट्स आएंगे और आपका जो सिलेबस है जो भी आप तक अपने अपनी ब्रांच में पढ़ा है उसी के बेसिस पर आपका सिलेबस होता है। कोई भी डिटेल जैसे एसएससी जेई देता है या फिर आरआरबी जेई देता है, DRDO कभी आपका ऐसा सिलेबस रिलीज नहीं करता है और इस बार कर दे तो पता नहीं, लेकिन आपका ये जो सिलेबस मैं आपको बताने जा रहा हूँ ये सिलेबस आपका प्रीवियस ईयर के एग्जाम्स के बेसिस पर है कि किस किस टॉपिक से आपके क्वेश्चंस पूछे गए थे, नॉन टेक्निकल में, टेक्निकल में, सारी डिटेल हम इस वीडियो में आपको प्रोवाइड कराने वाले हैं। उसी के साथ आपकी DRDO CEPTAM 10 की आपकी नॉन टेक्निकल वाली जो आपका टायर 1 होता है उसकी क्लासेस काफी जल्दी शुरू कर दी जाएंगी। आपका एक एक सब्जेक्ट करके हम यहाँ पर चलेंगे और सारे टॉपिक्स को बिल्कुल जीरो से लेके कवर करेंगे। लाइक अगर आपको कुछ भी नहीं आता है, आपको मैथमेटिक्स में कुछ नहीं आता है, Reasoning में कुछ नहीं आता, आपका बिल्कुल सब कुछ जीरो है, तब भी आपको वो क्लासेस समझ में आएंगे और आप उसको काफी अच्छे से प्रिपेयर कर पाओगे, प्रैक्टिस कर पाओगे क्वेश्चंस की। ठीक है, तो उसके लिए चैनल को अभी के अभी सब्सक्राइब कर देना और उसी के साथ अब हम शुरू करते हैं आपकी आज की वीडियो। सो, सबसे पहले हम आपका पेपर पैटर्न देख लेते हैं। पेपर पैटर्न जो है इसमें आपका एक बार फिर से, तो DRDO CEPTAM exam pattern, इसमें आपका जो एग्जाम होगा इसमें आपकी कोई भी नेगेटिव मार्किंग नहीं होगी। तो अभी जब हम प्रैक्टिस करेंगे तब तो हम कोई भी क्वेश्चन अटेम्प्ट नहीं करेंगे जो हमको नहीं आता, लेकिन एग्जाम में आप सब कुछ अटेम्प्ट करके आ सकते हो। और इसका जो इन्होंने लिखा है, the syllabus of the examination will be commensurate to essential qualification required for the post. तो जिस पोस्ट के अकॉर्डिंग है, आपने जब तक जो भी पढ़ा है वो सारा आपका उसमें सिलेबस होगा जो आपने एक्चुअल में अपनी डिग्री में या डिप्लोमा में या उसमें पढ़ा था। आपकी एग्जाम की दो लैंग्वेजेस होंगी, एक आपकी हिंदी होगी और एक आपकी इंग्लिश होगी। नेगेटिव मार्किंग का कोई भी नंबर नहीं काटा जाएगा। ठीक है, तो ये आपका टायर 1 है। टायर 1 का सिलेबस दोनों पोस्ट के लिए सेम है, चाहे वो आपका टेक ए हो या फिर आपका एस टी ए बी हो। ठीक है, डिप्लोमा वाले स्टूडेंट्स का भी यही सिलेबस है और आपका आईटीआई वाले स्टूडेंट्स का भी यही सिलेबस है। क्वेश्चंस का लेवल भी सेम ही होगा। ये मत समझना आईटीआई वाले, आईटीआई वाले स्टूडेंट्स कि उन हमारा इजी हो गया, डिप्लोमा वाला थोड़ा हार्ड होगा, क्योंकि इसमें जो आपका एग्जाम होता है वो आपका 10th लेवल पे होता है। ये आपका सिर्फ और सिर्फ स्क्रीनिंग टेस्ट है कि आपको बेसिक नॉलेज है चीजों की या नहीं। ठीक है, तो इसका डिटेल सिलेबस के बारे में अभी हम बात करेंगे कि क्या-क्या टॉपिक्स आपके आते हैं और क्या-क्या टॉपिक्स आपके इंपॉर्टेंट हैं। इसमें आपके 120 क्वेश्चन होंगे 120 मार्क्स के लिए, जिसको आपको 90 मिनट के अंदर सोल्व करना होगा। ओके, फिर आता है आपका टायर 2। टायर 2 में आपका टेक्निकल होगा, आपका पोस्ट जो भी आपने जितने भी सब्जेक्ट्स आपने अपनी ग्रेजुएशन में, डिप्लोमा में या फिर अपने आईटीआई में पढ़े थे वो आपकी ब्रांच के अकॉर्डिंग होंगे। ठीक है, तो हम बात कर लेते हैं आपका, इसमें आपके 5 सब्जेक्ट्स हैं।
जो ये आपका ऊपर दिया हुआ है, इसमें आपका क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड एंड एबिलिटी है, सेकंड आपका Reasoning है, फिर आपका General Awareness है और इंग्लिश की बेसिक नॉलेज और General Science, ठीक है। इसमें आपके पाँच सब्जेक्ट से क्वेश्चंस पूछे गए हैं और ये है आपका। सबसे पहले हम इंग्लिश ले लेते हैं। इंग्लिश का अगर आप सोचोगे तो इतना ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं आता है। इंग्लिश में आपके मैक्सिमम जो क्वेश्चंस होते हैं वो सिनोनिम्स होते हैं, एंटोनियम्स होते हैं, सिंपल सेंटेंस होता है, रीअरेंजमेंट ऑफ वर्ब्स होता है, वोकैबुलरी बहुत ज़्यादा होती है, वोकैबुलरी बहुत ज़्यादा होती है। तो अगर आप इस एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हो तो आज से, अभी से, जब भी आप फ्री होते हो तो कोई भी चैनल, किसी भी यूट्यूब चैनल से या फिर कोई भी बुक से जितनी ज़्यादा आप अपनी वोकैबुलरी को इम्प्रूव करोगे उतना ज़्यादा आपके लिए बेटर होगा इस एग्जाम के लिए। वोकैबुलरी बहुत ज़्यादा आती है, ठीक है। आपका अनसीन पैसेज होता है, एरर करेक्शन होता है, फिल इन द ब्लैंक्स होता है, सेंटेंस रीअरेंजमेंट होता है। जिस तरीके का आपका बेसिक एक इंग्लिश का एग्जाम होता है ना, वैसे इंग्लिश आती है, कोई ऐसे एकदम खतरनाक इंग्लिश नहीं आती है। तो बेसिक आएगा, बेसिक बेसिक कर लो, अपनी इंग्लिश थोड़ी सी इंप्रूव कर लो, वोकैबुलरी इंप्रूव कर लो और थोड़ी सी ग्रामर, एंटोनियम, सिनोनियम्स की बहुत ज़्यादा प्रैक्टिस करो as much as you can, ठीक है। एक्टिव पैसिव इस तरीके के क्वेश्चंस ही आते हैं। तो ये आपका सारा सिलेबस है जो आपका है, ओके। और नेक्स्ट है आपका syllabus for general awareness. General awareness में क्या पूछा जाता है? Indian constitution, cultural heritage, Indian national movement, science and technology, about India, history, world wide, geography भी इंडिया और वर्ल्ड वाइड, और पॉलिटी और गवर्नेंस, ठीक है। अब यहाँ पर आपको टॉपिक बताता हूँ, ये है ना आपका science and technology. Science and technology से बहुत ज़्यादा क्वेश्चंस आएँगे, हद से ज़्यादा। तो साइंस एंड टेक्नोलॉजी हमको काफ़ी अच्छे से करना है। आपका स्पेस से रिलेटेड काफ़ी ज़्यादा क्वेश्चंस पूछे जाते हैं साइंस एंड टेक्नोलॉजी में, ठीक है। आप नासा के बारे में, इसरो के बारे में, जितने भी स्पेस है सभी के बारे में पास्ट वन ईयर में क्या-क्या हुआ है, क्या-क्या चीज़ें लॉन्च हुई हैं, कौन सी सैटेलाइट कहाँ गई है, कौन सी सैटेलाइट नष्ट हो गई, कौन सी सैटेलाइट लॉन्च हुई है, किस देश ने कितनी सैटेलाइट्स लॉन्च करी, नासा ने क्या नया किया, इसरो ने क्या नया किया, ये सारी चीज़ें साइंस एंड टेक्नोलॉजी में आपसे पूछी जाती हैं। चार पाँच क्वेश्चन बहुत आराम से आपके हर सेट में आ जाते हैं, ठीक है। इन सभी के बारे में मैं आपकी सिंपल डायरेक्ट वीडियोस बनाऊँगा, एक एक टॉपिक की एक एक वीडियो आएगी और वो डायरेक्ट वीडियोस होंगी कि उस वीडियो को करने के बाद आपको ज़्यादा कुछ करने की जरूरत नहीं होगी। मैक्सिमम हम उसको कवर करने की पूरा कोशिश करेंगे। और अभी के अभी चैनल को सब्सक्राइब कर लो ताकि आपको सारी वीडियोस के अपडेट टाइम से मिलते रहें। सिलेबस फॉर जनरल इंटेलिजेंसी, ठीक है। आपकी Reasoning बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है हर एक चीज़ में, तो Reasoning का आपका इसमें काफ़ी बड़ा पार्ट होगा। Blood relation, analogy, direction, calendar, coding decoding, number series, alphabetical series, arithmetical reasoning, non verbal series और number ranking, decision making, embedded figure cube, dice, mirrors etcetera. जितनी भी आपकी Reasoning होती है ना, अगर आप एसएससी जेई की प्रिपरेशन कर रहे हो तो वही सेम टाइप ऑफ Reasoning इसमें आती है और इतनी ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं होती, लेकिन क्वेश्चंस का काफ़ी टाइम थोड़े ट्रिकी होते हैं। नंबर सीरीज से काफ़ी क्वेश्चंस पूछता है, DRDO, ठीक है, ब्लड रिलेशन से, एनालॉजी से, कैलेंडर से भी क्वेश्चंस पूछता है। और कैलेंडर के जो क्वेश्चंस होते हैं काफ़ी बेसिक ही होते हैं। और इसकी जो Reasoning है ना वो हमने ऑलरेडी कंप्लीट करा रखी है। जो playlist है मैं उसका आपको लिंक नीचे प्रोवाइड करा दूंगा। अगर आप उस playlist को कंप्लीट कर लेते हो, उसमें सारे टॉपिक्स तो अवेलेबल नहीं है, कुछ 10-12 टॉपिक्स उसमें अभी अवेलेबल हैं, और उस playlist को अगर तुम कर लेते हो तो आपका Reasoning खत्म है, कंप्लीट खत्म है। आप Reasoning में अगर 25 मार्क्स की आती है तो उसमें आप कुछ ट्वेंटी के आसपास मार्क्स लेके आ सकते हो सिर्फ उस playlist को यूज करके, ठीक है। बिल्कुल हमने जीरो से पढ़ाई है, जीरो, बिल्कुल बेसिक से। फिर आता है आपका मैथमेटिक्स का सिलेबस। मैथमेटिक्स में भी आपके percentage type of questions, time and work type of questions, HCF, profit loss ratio, proportion, system and compound, ये वाले जो क्वेश्चन, ये वाला जो पार्ट है ना इतना, ये आपका बहुत ज्यादा आता है। और आपको ये वाली पीडीएफ चाहिए ना जिसमें मैंने सिलेबस लिखा हुआ है, ये आपका पहले अब भी बताता हूँ कि ऑफिशियल सिलेबस नहीं है, इस इस टॉपिक से बहुत ज्यादा क्वेश्चंस आते हैं, पास्ट में इससे आपके आए थे CEPTAM 09 में। ओके, तो ये वही है आपका जो सिलेबस है, ये आपका आ, ये वाली जो पीडीएफ आपको टेलीग्राम ग्रुप में मिल जाएगी। टेलीग्राम ग्रुप का लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। अब मैं आपको books भी बता दूंगा इसी वीडियो में कि आपको कौन-कौन सी books यूजफुल होंगी, ठीक है। डेसिमल फ्रैक्शन ये सारा आपका यूजफुल होगा। Books भी मैं साथ-साथ बता ही देता हूँ। तो मैथमेटिक्स के लिए आप आर एस अग्रवाल यूज कर सकते हैं, ठीक है। क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड की बुक आती है, उसका लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। मैं books का भी लिंक आपको नीचे डायरेक्टली डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करा दूंगा, जहां से आप बाय कर सकते हो इनको, ओके, ताकि आप कोई गलत बुक बाय ना कर लो। फिर आता है आपका General Awareness. General Awareness के लिए आप जो सिंपल होती है उसमें आप अपनी ल्यूसेंट बाय कर सकते हो। और जनरल, फिर आती है आपकी ये इंग्लिश। इंग्लिश के लिए अगर आपके पास कोई भी बुक है, जो भी बुक आपके पास इंग्लिश की है उसको आप यूज़ कर सकते हो, वरना कोई आप यूट्यूब चैनल्स यूज़ कर सकते हो, ठीक है। जो भी आपको मिले आप वो यूज़ कर सकते हो, ओके। Reasoning के लिए, Reasoning के लिए आप आर एस अग्रवाल की बुक यूज़ कर सकते हो, ओके। और फिर है आपका मैथमेटिक्स। मैथमेटिक्स और Reasoning के लिए आप आर एस अग्रवाल की दोनों की books आती हैं, वो आप यूज़ कर सकते हो। और General Awareness के लिए आप जनरल ल्यूसेंट की बुक यूज़ कर सकते हो। फिर आता है आपका General Science. General Science में आपका तीन चीज़ें होती हैं, फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी। वहीं पर बायोलॉजी से आपके बहुत कम क्वेश्चंस आते हैं और फिजिक्स से सबसे ज़्यादा क्वेश्चन आते हैं। अगर General Science की बात करें ना, तो General Science में अगर आप सपोज करो आपके 30 या 25 क्वेश्चन होते हैं, तो 30 क्वेश्चन का एक एग्जाम्पल लेते हैं, तो उन 30 क्वेश्चंस के अंदर से आपके मैक्सिमम कुछ 8, 10, 12, 13, 15, एक बहुत बड़ा प्रपोर्शन जो होता है वो आपका फिजिक्स का होता है। 30 में से लाइक 12 से 15 क्वेश्चन आपके फिजिक्स के हो जाएंगे, आपके केमिस्ट्री के कुछ 8 से 9 क्वेश्चन हो जाएंगे, बायोलॉजी के 3 से 4 क्वेश्चन, 5 क्वेश्चन हो जाएंगे, ठीक है। तो इस चीज़ पर ध्यान देना। और ये जो मैं आपको एनालिसिस बता रहा हूँ ये प्रीवियस ईयर के पेपर के बेसिस पर बता रहा हूँ, उसकी playlist भी हमारे चैनल पर ऑलरेडी है, तो उसको अभी लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। और कंप्यूटर की बेसिक क्वेश्चंस आते हैं, like what is CPU, what is mouse, RAM की क्या फुल फॉर्म होती है, रोम की क्या फुल फॉर्म होती है, ठीक है। इस तरीके के क्वेश्चंस आपसे पूछे जाते हैं।
उसी के साथ आपके जो फ्री लेक्चर्स हैं वो हमारे चैनल पर काफ़ी जल्दी शुरू कर दिए जाएंगे। लेक्चर्स कोई ऐसे पूरे लाइव लेक्चर्स नहीं होंगे, वो कंप्लीट वीडियोस होंगी और एक एक टॉपिक जिस वीडियो में कवर होगा वो आपके लिए मोर देन सफिशिएंट होगा। ओके, आप उस वीडियो से तो पढ़ ही सकते हो, बाकी अदर यूट्यूब चैनल्स को या प्लेटफॉर्म्स को यूज़ कर सकते हो जैसा आपका मन हो। लेकिन हमारे चैनल पर जो भी DRDO से रिलेटेड क्लासेस होंगी वो आपकी जो वीडियोस होंगी कंप्लीटली फ्री होंगी और हम ट्राई करेंगे एज मच एज जितने जल्दी हो सके हम आपको ये सारी चीज़ें प्रोवाइड करा दें। आपको सबसे पहले क्या चीज़ें पढ़नी है, क्या टॉपिक पढ़ना है, उसके बारे में नीचे कमेंट सेक्शन में बताइए। मैंने आपको तीन चीज़ें बताई हैं, ठीक है। एक तो प्रीवियस ईयर का पेपर का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है कि पहले आपका कैसा पेपर आया था सेप्टेम में, उसकी playlist चेक करनी है आपको। दूसरा, आपको टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करना है जहां से आप इस पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हो। तीसरा, आपको बुक्स की मैंने लिस्ट दी हुई है, आप उन बुक्स पे क्लिक करके देख सकते हो कि कौन-कौन सी बुक है आपकी जो आपके लिए यूजफुल होगी। और चौथी, अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं करा है तो चैनल को सब्सक्राइब करो। पांचवी, पांचवी चीज़ ये कि आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताओ कि आपको पहले क्या चीज़ें पढ़नी है। आपको पहले Reasoning पढ़नी है, General Awareness पढ़नी है, General Science पढ़नी है, क्या चीज़ें आपको सबसे पहले पढ़नी है, ठीक है। तो यही चीज़ है। अगर आपको video अच्छी लगी तो video को लाइक जरूर कर देना। चैनल को अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना फ्यूचर के सभी अपडेट्स के लिए। मिलते हैं नेक्स्ट video में। Till then bye bye, take care and all the best.